नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Yugcharan. आइए जानते हैं 18 मई की ताज़ा और बड़ी खबरें। आप इस वीडियो को कहां से देख रहे हैं कमेंट करके बताइए। साथ ही डेली अपडेट के लिए Yugcharan चैनल को सब्सक्राइब कर ले। आज की पहली खबर है कि उत्तराखंड के चारों धाम में रील्स वीडियो बैन। char dham yatra के लिए केदारनाथ, बद्रीनाथ, गंगोत्री और यमुनोत्री में श्रद्धालुओं की भीड़ प्रशासन के लिए लगातार चुनौती बन रही है। भारी भीड़ को देखते हुए उत्तराखंड सरकार ने 3 बड़े आदेश दिए हैं। उत्तराखंड की मुख्य सचिव राधा रथूड़ी ने कहा है कि चारों धाम के मंदिरों के 50 मीटर के दायरे में रील्स या वीडियो बनाने पर पाबंदी लगाई गई है। साथ ही VIP दर्शन पर लगी रोक को भी 31 मई तक बढ़ा दिया है। पहले यह रोक 25 मई तक लगाई गई थी। rajasthan में वंदे भारत समेत 6 ट्रेनें रद्द की गईं। जयपुर के गांधीनगर स्टेशन के रेनोवेशन के चलते उत्तर पश्चिम रेलवे ने 9 जून को vande bharat express समेत 6 ट्रेनों को रद्द कर दिया है, जबकि rajasthan से संचालित होने वाली शताब्दी समेत 15 ट्रेनों के रूट में बदलाव किया है, जो rajasthan के ही अलग अलग रास्तों से होकर अपने गंतव्य तक पहुंचेगी। इसी तरह रेलवे ने 4 ट्रेनों को रिशेड्यूल भी किया है। mumbai hoarding हादसे का आरोपी उदयपुर से गिरफ्तार। mumbai क्राइम ब्रांच ने बिलबोर्ड लगाने वाली कंपनी के मालिक भावेश भिंडे को गुरुवार को उदयपुर से गिरफ्तार कर लिया। वह यहां रिसोर्ट में रुका हुआ था। भिंडे की advertising company Ego Media Limited ने ही घाटकोपर में बिलबोर्ड लगाया था। घाटकोपर में जो होर्डिंग गिरा था वह 100 फीट ऊंचा था। होर्डिंग के नीचे कई कार, टू व्हीलर्स और लोग दब गए थे। हादसे में 16 लोगों की मौत और 75 लोग घायल हुए। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक हादसे के बाद से मुख्य आरोपी भावेश भिंडे फरार चल रहा था, जिस पर mumbai पुलिस ने गैर इरादतन हत्या का केस दर्ज किया था। लखनऊ जीत के बावजूद प्लेऑफ रेस से बाहर। lucknow super giants ने इंडियन प्रीमियर लीग के 67वें मैच में mumbai इंडियंस को 18 रन से हरा दिया है। इस जीत के बावजूद टीम प्लेऑफ रेस से बाहर हो गई। LSG मौजूदा सीजन के 14 मैचों में से 14 अंक ही हासिल कर सकी है, लेकिन टीम का नेट रन रेट कम होने से। गोविंद सिंह डोटासरा का बड़ा बयान, बोले rajasthan में भाजपा 5-7 सीटों पर सिमट जाएगी। rajasthan में लोकसभा चुनाव 2024 की वोटिंग समाप्त हो गई है, अब सिर्फ रिजल्ट का इंतजार है। लोकसभा चुनाव 2024 का रिजल्ट 4 जून को आएगा। rajasthan Congress प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा, rajasthan में 13-18 इंडिया गठबंधन की सीटें आएंगी, 5-7 सीटें भाजपा को मिलेंगी। भाजपा और RSS के लोग कह रहे हैं कि 400 पार चाहिए। ये बार बार कह रहे हैं कि आरक्षण की व्यवस्था की समीक्षा हम दोबारा करेंगे।
6 जिलों में अगले 3 घंटों में आंधी बारिश के आसार। rajasthan के 6 जिलों में लोगों को तेज गर्मी और हीट वेव से थोड़ी राहत मिल सकती है। मौसम विभाग ने अगले 3 घंटे में जयपुर, ajmer, सीकर, राजसमंद, उदयपुर और भीलवाड़ा में बारिश होने की संभावना जताई है। यही नहीं, शाम 4 बजे तक इन जिलों में 3 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा भी चल सकती है। इससे पहले आज सुबह मौसम विभाग ने अगले 3 दिन राज्य में हीट वेव, लू चलने का अलर्ट भी जारी किया है। मौसम विशेषज्ञों के मुताबिक तापमान 48 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है। आज 3 जिलों में हीट वेव का ऑरेंज अलर्ट है, 14 जिलों में येलो अलर्ट है। गुरुवार को 10 जिलों में दिन का तापमान 44 डिग्री सेल्सियस से ऊपर दर्ज हुआ, जो सामान्य से ज्यादा था। सबसे ज्यादा तापमान श्रीगंगानगर में 46.3 डिग्री सेल्सियस दर्ज हुआ। बाड़मेर में कल अधिकतम तापमान 46 डिग्री सेल्सियस रहा। गर्मी के तीखे तेवरों को देखते हुए विशेषज्ञों ने बच्चों और बुजुर्गों को दिन में घर से न निकलने की सलाह दी है। वहीं पशु पक्षियों के लिए छांव पानी की व्यवस्था करने के लिए कहा है। ऑर्गन ट्रांसप्लांट मामले में अधिकारियों डॉक्टरों को बचा रही कमेटी। rajasthan में ऑर्गन ट्रांसप्लांट के लिए फर्जी एनओसी जारी करने के प्रकरण में मेडिकल हेल्थ डिपार्टमेंट ने जो जांच कमेटी बनाई, उसकी रिपोर्ट पर अब सवाल उठने लगे हैं। कमेटी की जांच रिपोर्ट को देखकर ऐसा लग रहा है कि कमेटी ने जानबूझकर इसमें शामिल कुछ बड़े अधिकारियों और डॉक्टरों को बचाने का प्रयास किया है। rajasthan में भीषण एक्सीडेंट, 4 महिलाओं की मौत। भरतपुर के हलैना के पास नेशनल हाईवे पर जयपुर जा रही बस आगे चल रहे ट्रक में घुस गई। इस भीषण सड़क हादसे में 4 महिलाओं की मौत हो गई, 13 यात्री घायल हो गए हैं। jalore में अतिक्रमण कार्रवाई पर रोक के बाद पहुंचे मंत्री विधायक। jalore के ओडवाड़ा गांव में चल रही अतिक्रमण की कार्रवाई पर जोधपुर हाई कोर्ट ने रोक लगा दी है। जस्टिस विनीत माथुर की बेंच ने 29 लोगों की याचिका पर सुनवाई करते हुए यह फैसला दिया। याचिकाकर्ताओं के वकील श्याम पालीवाल ने कोर्ट में कहा कि हमारे पास पट्टा है, सनद है तथा पिछले 80 सालों से हम उन मकानों में रह रहे हैं। इन मकानों में हमारे परदादा दादा से लेकर हम लोग रहते आ रहे हैं। इतना ही नहीं, इन मोहल्लों में राज्य सरकार एवं केंद्र सरकार ने भी वेलफेयर डेवलपमेंट किया है। बिजली पानी के कनेक्शन भी दिए हुए हैं। दरगाह में जियारत करने आई महिला की तोड़ी चेन। ajmer दरगाह में लगातार चेन तोड़ने की वारदात होना सामने आ रहा है। बदमाश एक बार फिर महिला जायरीन के गले से सोने की चेन तोड़कर भाग गए। महिला चित्तौड़गढ़ से ajmer दरगाह जियारत करने के लिए आई थी।
साइबर ठगी के 3 मामलों में बड़ी राशि रिकवर। श्रीगंगानगर में साइबर ठगी के 3 मामलों में पुलिस ने अकाउंट होल्ड करवाकर पीड़ितों को उनकी ठगी गई राशि वापस दिलवाई है। हालांकि ठगी की पूरी राशि तो वापस नहीं हो पाई है, लेकिन cyber cell police ने तीनों मामलों में बड़ी राशि रिकवर कर ली है। 3 मामलों में 2,67,216 रुपए का ऑनलाइन फ्रॉड हुआ था। इसमें पुलिस ने 1,88,514 रुपए रिकवर कर लिए हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की बड़ी और ताज़ा खबरें। आप इस वीडियो को कहां से देख रहे हैं, कमेंट में अपने ज़िले का नाम ज़रूर लिखें। साथ डेली अपडेट के लिए Yugcharan चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।